हेलो फ्रेंड्स, मैं फार्मासिस्ट प्रांजलि सातपुते OnlinePharmacy इस medicine चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज बात करेंगे उन दो टैबलेट के बारे में जो खास करके वजन बढ़ाने के लिए, बॉडी बनाने के लिए उपयोग में लाई जाती है, जिनका नाम है साइप्रोहेप्टाडाइन एंड Dexamethasone tablet, जिसे कि आप सभी लोग Practin और Dexona इन पॉपुलर ब्रांड नेम से जानते होंगे। तो दोस्तों, ये जो दोनों टैबलेट है ये बिल्कुल अलग अलग टैबलेट है, अलग अलग दवाइयाँ हैं, लेकिन जब इन दोनों टैबलेट को एक साथ में लिया जाता है तो व्यक्ति का जो वजन है वो अपने आप बढ़ने लगता है, व्यक्ति मोटा दिखने लगता है। लेकिन दोस्तों, बहुत सारे लोगों की एक शिकायत रहती है कि जब वे इन दोनों दवाइयों को एक साथ में लेते हैं तो उनका जो वजन है वो तो अपने आप बढ़ने लगता है, लेकिन जैसे ही वे लोग इस दवा को लेना छोड़ देते हैं तो उनका जो वजन है वो या तो पहले की तरह नॉर्मल रहता है या फिर उससे भी ख़राब कंडीशन हो जाती है। सो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे कि इस दवा को किस तरह से लिया जाए ताकि आपका जो वजन है वो फिर से कम ना हो, यानी कि इसे लेने का सही तरीका क्या है, और साथ ही हम इन दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट, मतलब ये दवा लेने के बाद क्या क्या दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं, इसके बारे में बात करेंगे, और साथ ही सावधानियों के बारे में भी जानकारी लेंगे कि मतलब ये दवा लेते वक्त क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। तो दोस्तों, ये जो Practin टैबलेट है जिसमें आपको साइप्रोहेप्टाडाइन ये मेन ड्रग देखने को मिलता है, तो ये है एक एंटीहिस्टामाइन टैबलेट है और साथ ही ये एपेटाइज़र का भी काम करती है, मतलब ये जो दवा है ये आपकी भूख को बढ़ाने का काम करती है। और जो दूसरी टैबलेट है जिसका नाम है Dexona, उसमें आपको Dexamethasone ये मेन कंटेंट देखने को मिलता है, जो कि एक प्रकार की स्टीरॉयड दवा है, जो कि अदर बहुत सारी कंडीशन में भी दी जाती है, जैसे कि अर्थराइटिस में भी इसे दिया जाता है, हड्डियों पे सूजन वगैरह होती है, दर्द रहता है, तब भी इस दवा को दिया जाता है। साथ ही इस दवा को अदर medicine के साथ भी दिया जाता है ताकि बाकी medicine को ये दवा उन medicine का एब्जॉर्प्शन बढ़ाए, तो बाकी medicine का एब्जॉर्प्शन बढ़ाने के लिए भी इस दवा को अदर medicine के साथ दिया जाता है। तो दोस्तों, जब ये दोनों दवाइयाँ एक साथ ली जाती है तो व्यक्ति का जो वजन है वो बहुत जल्दी बढ़ने लगता है। सो इसलिए बहुत सारे लोग इस दवा को वजन बढ़ाने के लिए लेते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि इस दवा को किस तरह से लिया जाता है, इन्हें लेने का सही तरीका क्या है ताकि आपका वजन कम ना हो। लेकिन उससे पहले दोस्तों, नीचे का जो रेड वाला सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है उसे जरूर प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा, हमारे इस चैनल पर आगे medicine से रिलेटेड जितने भी वीडियोस अपलोड होंगे वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेंगे और वो भी बिल्कुल फ्री में।
तो दोस्तों सबसे पहले इस दवा का जो इनिशियल डोज होता है, मतलब जो शुरुआती दिनों का डोज होता है उसके बारे में बात करते हैं। तो शुरुआती दिनों में Practin टैबलेट दिन में 2 बार सुबह शाम खाना खाने के बाद ली जाती है और इसके साथ साथ Dexona टैबलेट भी दिन में 2 बार सुबह शाम खाना खाने के बाद ली जाती है और इसका ये जो डोज है ये लगातार 20 दिन तक चलता है। उसके बाद दोस्तों जो Dexona टैबलेट होती है उसका जो डोज है वो कम किया जाता है। ये दिन में 2 बार लेने की जगह दिन में सिर्फ 1 बार ली जाती है, क्योंकि दोस्तों यह एक स्टेरॉइड ड्रग है, इसे लंबे समय तक नहीं ले सकते, इसके कारण बहुत साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, इसलिए इसे 1 महीने से ज़्यादा इसका डोज नहीं लिया जा सकता। और जो Practin टैबलेट है इसे पहले की तरह ही सुबह शाम खाना खाने के बाद एक एक टैबलेट ली जाती है और Practin टैबलेट का ये जो डोज है ये 3 से लेकर 4 महीने तक चलता है। तो दोस्तों ये था इन दवाइयों को लेने का सही तरीका। और दोस्तों इस दवाइयों के साथ साथ आपको अच्छी और हेल्दी डाइट भी लेनी होती है। आपके मील में कैल्शियम, आयरन कंटेनिंग फूड होने चाहिए, साथ ही पनीर, दही, छाछ ऐसे दूध से बने पदार्थों को भी ऐड करना होता है। फ्रूट्स में केले का सेवन करना भी अच्छा रहेगा ताकि आपका जो वजन है वो फिर से कम ना हो। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, इस दवा को कभी भी डॉक्टर के सलाह के बिना इस दवा का सेवन ना करें, क्योंकि डेक्सामेथासोन यह एक स्टेरॉइड ड्रग है। अगर आप डॉक्टर के सलाह के बिना इसे लेंगे तो इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों डॉक्टर आपकी मेडिकल कंडीशन को मद्देनज़र रखते हुए आपको दवा लेने के लिए प्रिफर करेंगे। अगर डॉक्टर को लगेगा तो वो आपको दवा को सजेस्ट करेंगे, वरना आपको जो सही सलाह है वो देंगे। इसलिए सेल्फ मेडिकेशन ना करें, दवा को लेने से पहले डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। दोस्तों साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इस दवा के कारण डायबिटीज़ की भी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि जो Dexona टैबलेट है यह एक स्टेरॉइड ड्रग है जो शरीर में शुगर का लेवल बढ़ा देती है। साथ ही इलेक्ट्रोलाइट्स का इम्बैलेंस होना, पुरुषों में इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम और महिलाओं में इरेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल, ये कुछ प्रॉब्लम साइड इफ़ेक्ट आपको इन दवाइयों से देखने को मिलते हैं। साथ ही स्किन के प्रॉब्लम भी देखने को मिलते हैं यदि आप इस दवा का लंबे समय तक इस्तेमाल करते हैं तो। सो दोस्तों इसे हमेशा डॉक्टर की सलाह पर लें, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। दोस्तों हमारे इस चैनल पर medicine से रिलेटेड जितने भी वीडियोस अपलोड किए जाते हैं वो सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशनल एंड एजुकेशनल पर्पज़ से किए जाते हैं। सो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए किसी भी दवा का खुद से सेवन ना करें, डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद ही दवा का सेवन करें। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope you like this video. If so then don't forget to like, share, comments and of course subscribe our YouTube channel Online Pharmacy for medicine and health related videos. Thank you. Thank you for watching.